दोस्तों, देश में नदी पर्यटन की दिशा में कुछ ऐसा होने जा रहा है जो भारत को दुनिया में एक रिवर टूरिज्म के तौर पर पेश करेगी। यह है गंगा विलास क्रूज, जो अब तैयार है दुनिया की सबसे लंबी और रोमांचकारी यात्रा करने के लिए नए साल में Varanasi to Dibrugarh cruise journey. ये लगभग 3200 किलोमीटर रिवर क्रूज यात्रा की शुरुआत होगी। ये दुनिया की सबसे लंबी क्रूज जर्नी होने जा रही है, जो कि 15 दिनों तक बांग्लादेश में ही रहेगी। और तो और ये सुंदरबन डेल्टा और काजीरंगा नेशनल पार्क जैसे राष्ट्रीय उद्यान और अभयारण्यों से गुजरेगी। अब एमवी Ganga Vilas Cruz भारत को सबसे शानदार और लंबी क्रूज यात्रा के तौर पर विश्व में पहचान दिलाने जा रहा है। एमवी गंगा विलास देश के सबसे पुराने शहर वाराणसी के रामनगर पोर्ट पहुंच चुका है। ये 13 जनवरी को वाराणसी से डिब्रूगढ़ की सबसे एडवेंचरस सफ़र पर निकलेगा, जिसे खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 13 जनवरी को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। मेड इन इंडिया का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट गंगा विलास क्रूज भारत का सबसे स्मार्ट कदम है। पिछले सालों में रिवर क्रूज बाजार पाँच प्रतिशत की दर से बढ़ा है। 2027 तक इसमें सैंतीस प्रतिशत तक पहुंचने का अनुमान है। 50 दिनों के सफ़र के दौरान भारत के गंगा, भागीरथी, हुगली, ब्रह्मपुत्र और वेस्ट कोस्ट नहर समेत 27 नदियों के करीब 3200 किलोमीटर क्षेत्र को कवर करेगा। अपने पहले सफ़र के दौरान यह क्रूज गाजीपुर, बक्सर, पटना, साहेबगंज, कोलकाता, ढाका व गुवाहाटी जैसे 50 पर्यटन स्थलों से होकर गुजरेगा। आधिकारिक वेबसाइट के अनुसार गंगा विलास की क्षमता 80 यात्रियों की है। क्रूज के इस पहले सफ़र में स्विट्जरलैंड के 32 सैलानी शामिल होंगे। इस क्रूज को 2008 में प्रमोट किया गया था और इसे 2020 में लॉन्च किया जाना था। हालांकि कोरोना महामारी के चलते इसमें देरी हुई है। इंटरटेनमेंट की सभी सुविधा इस क्रूज में उपलब्ध होगा। आज के इस वीडियो में हम इसकी रूट जो कंप्लीट मैप है उसको देखेंगे, कब से यात्रा शुरू होगी, इस क्रूज में क्या-क्या फैसिलिटी होगी और इसका टिकट प्राइस क्या है, उसके विषय को हम लोग आज देखेंगे। तो देखते हैं, काशी बनारस आस्था का बड़ा केंद्र है। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के बनने के बाद श्रद्धालुओं की संख्या में ज़्यादा वृद्धि हुई है। यह यहाँ देव दीपावली का भी आयोजन किया जाता है। पर्यटन को और बढ़ावा देने के लिए अब बनारस से दुनिया की सबसे लंबी क्रूज जर्नी शुरुआत होने जा रही है। यह भारत के पांच राज्यों यूपी, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल और आसाम से गुजरेगी। और तो और, और एक देश बांग्लादेश भी से भी गुजरेगी। ये मेड इन इंडिया क्रूज है। इसकी लंबाई लगभग बासठ दशमलव पाँच मीटर और इसकी चौड़ाई बारह दशमलव आठ मीटर, लगभग तेरह मीटर है। अपने बावन दिनों की यात्रा में पचास जगहों से गुजरेगी। बनारस, गाजीपुर होते हुए बिहार पहुंचेगी। बिहार में बक्सर के बाद पटना, पटना के बाद मुंगेर, भागलपुर, भागलपुर में सुल्तानगंज, बटेश्वर स्थान होते हुए फरक्का से वेस्ट बंगाल में प्रवेश करेगी और बीसवें दिन कोलकाता पहुंचेगी। इसके अगले दिन ही बांग्लादेश की सीमा में प्रवेश करेगी, जहां पंद्रह दिनों की यात्रा होगी। एक बयान के मुताबिक वाराणसी में गंगा नदी पर होने वाली मशहूर गंगा आरती के साथ यह क्रूज अपने सफ़र में निकलेगा। इस सफ़र में वह प्रसिद्ध बौद्ध तीर्थस्थल सारनाथ, तंत्र गतिविधियों के लिए मशहूर मायोंग और नदी में बने द्वीप माजुली भी जाएगा। इसमें बहुत सारे खासियत हैं। इस क्रूज में कुछ ऐसी खासियत है जो दुनिया का सबसे बड़ा रिवर क्रूज होने के साथ साथ अपने आप में अद्भुत और अतुल्य बनाता है। ये क्रूज में कुल अठारह केबिन यानी सूट, जिसमें छत्तीस मेहमान ठहर सकते हैं, ऐसा बताया जाता है। क्रूज का फर्नीचर से लेकर हर एक चीज़ हैंडमेड है। गंगा नदी के किनारे जो सभ्यताएं बसी है उसे जानने का मौका मिलेगा पर्यटकों को। साथ ही जो एक अनोखा अनुभव है वो भी नज़र आएगा।
फाइव स्टार होटल जैसी मिलेगी सुविधाएं। यात्रा को मनोरंजन बनाने के लिए यात्रियों के लिए restaurant, game, dining, gym, spa, open air observation deck, personalised butler service आदि तमाम लग्जरी सुविधाएं होगी। इसमें शावर के साथ साथ bathroom, convertible beds, French balcony, LED TV, smoke detector, life vest और स्प्रिंकलर मौजूद है। अब इसका किराए के विषय में हम लोग चर्चा कर लेते हैं। इस क्रूज को पीपीपी मॉडल पर चलाया जाएगा, यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। इस क्रूज की टिकट की कीमत भी ऑपरेट करने वाली डिसाइड करेगी। अभी तक टिकट प्राइस को लेकर ऑफिशियल जानकारी नहीं दी गई है। अभी तक ज़्यादातर क्रूज समुद्र में ही ऑपरेट होती है। मुंबई, गोवा, लक्षद्वीप और केरला के बीच ऑपरेट होती है। एकाध क्रूज गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी में ऑपरेट होती है। इसमें कुछ क्रूज गवर्नमेंट द्वारा ऑपरेट किया जाता है। ज़्यादातर क्रूज प्राइवेट या फिर पीपीपी मॉडल पर ऑपरेट होती है। लेकिन गंगा विलास केवल इंडिया ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में सबसे लंबी क्रूज जर्नी होने जा रही है। अगर ये सक्सेसफुल होता है तो आने वाले समय इसी तरह का क्रूज शुरू होगा जो पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।